प्याज की निर्यात बंदी के तीन महीने पूरे होने वाले हैं। इन तीन महीनों के दौरान किसानों ने निर्यात बंदी खत्म होने की कई उम्मीदें की, लेकिन सरकार ने उन्हें तोड़ दिया। अब यही अनुमान लगाया जा रहा है कि पूरे मार्च महीने में निर्यात पर रोक लगी रहेगी, उसके बाद यह फैसला वापस हो जाएगा। जहाँ तक दाम की बात करें तो अभी किसानों को ना तो बहुत ज़्यादा दाम मिल रहा है और ना ही बहुत कम, इसीलिए फिलहाल दाम को लेकर ज़्यादा शोर शराबा नहीं है। किसान भी मार्च खत्म होने का इंतजार कर रहे हैं। महाराष्ट्र agriculture मार्केटिंग बोर्ड के अधिकारियों का कहना है कि राज्य में प्याज का दाम अभी न्यूनतम दो रुपये से लेकर औसतन दस रुपये और अधिकतम पच्चीस रुपये प्रति किलो चल रहा है, क्योंकि महाराष्ट्र प्याज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, जहां पर देश का लगभग तैंतालीस फीसदी प्याज पैदा होता है। इसीलिए निर्यात बंदी का सबसे ज़्यादा विरोध यही हो रहा था। प्याज का दाम जहां एक राजनीतिक मुद्दा बन चुका है, किसान इस बार चुनाव में उन लोगों को सबक सिखाने की योजना बना रहे हैं जिनकी वजह से प्याज की खेती में उनका लाखों का नुकसान हुआ है। राज्य में प्याज प्रमुख फसल है, इसीलिए बड़े पैमाने पर लोगों का घर इसकी खेती से चलता है। किसानों का कहना है कि निर्यात बंदी के बावजूद पिछले कुछ दिनों से प्याज का दाम ठीक मिल रहा है। हमें उम्मीद है कि रबी सीजन में सरकार किसानों को डिस्टर्ब नहीं करेगी। अगर करेगी तो किसान प्याज को स्टोर करेंगे। export पर रोक की वजह से पूरा खरीफ सीजन बर्बाद हो गया। दिसंबर में जब खरीफ सीजन का प्याज आना शुरू हुआ था, तभी सरकार ने export पर रोक लगाकर दाम को बुरी तरह से गिरा दिया था। फिलहाल मंडियों की अगर बात करें तो मंडियों के अंदर प्याज का न्यूनतम दाम पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल से लेकर अधिकतम अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल हिंगोना मंडी में देखने को मिला है। तो वहीं अकोला मंडी की बात की जाए तो अकोला मंडी में न्यूनतम दाम बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल तो अधिकतम दाम दो हज़ार और औसतन दाम सोलह सौ रुपये प्रति क्विंटल महाराष्ट्र की मंडियों में दर्ज किया गया है। ऐसे में अब किसानों को उम्मीद है कि मार्च के बाद सरकार प्याज के export पर लगी रोक को हटा देगी, जिससे खरीफ सीजन में प्याज की कीमतों में सपोर्ट में आता हुआ दिखाई दे सकता है। यानी जो कीमतें अब दो रुपये प्रति किलो के आसपास देखने को मिल रही हैं, उसमें थोड़ा उठाव देखने को मिल सकता है। Bureau report, market times TV.